हाई गाईज अससलाम उलेकुम कैसे आप सभी लोग आई होप आप सभी लोग ठीक होंगे खैरियस से होंगे और आप लोगों की दूआ है गाईज मैं भी ठीक हूँ और खैरियस से हूँ सो गाइस कल की वीडियो में मैंने आप लोगों को बताने था पालने वाले बच्चों के रेट की इस रेट पे मिलना है गाजीपूर बकरा मंदी में छोटे छोटे पालने वाले बकरे आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाली हूँ हर तरह के बकरों के रेट जैसे आंडू बकरा बकरी और पालने वाला बच्चा और काटने वाले बकरे हर तरह के बकरों के रेट बताने वाली हूँ आज की इस वीडियो में प्लीज आप लोग एंड तक देखेगा वीडियो को वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज लाइक कॉमेंट शेर जरूर कर लिजेगा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया गाई तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए साथ ही साथ छोटा वाला बैल आइकोन को प्रेस कर दिजिए कि मैंने आने वाली हर न्य वीडियो की नॉटिफिक्शन आपको मिलती रहेगी इसके लिए और आप लोग उसे रिक्वेस्ट है मेरी की वीडियो प्लीज एंड तक देखेगा और आप लोग मुझे बता सकते हैं कि नेक्स वीडियो मैं किस पर बनाओं तो मैं वैसी वीडियो अचाई दोनों जोड़े में 18 मांग रहे हैं 15 में देज्जेगा कितने महिने के बच्चे यह बकरा यह बक्री यह दोनों बक्रे किस नसल गया है या वेमाग रहे हैं आठ मांग रहे हैं साथ का दे दिजेगा कौन से बग रहे हैं ये भी में वाथ सारे बग्रे में वाथ है और ये पहले वो बदा दीजेए वो जो छोटा बच्चा है उदर वो पठिया है वो पठिया कितने कि है इसके पांच मांग रहे हैं चार की दे दिजेगा बेड कितने क क्या है इन दोनों की नसल क्या है इन दोनों के दोनों 15,000 रुपे के देने वाले क्या रेट है इतने के दिंगे फिक्स रेट इन दोनों 14,000 रुपे में और कितने में दीजेगा 14 में और यह सबसे छोटा से प्यारा से बच्चा यह यह पठिया कितने की है इसके साथ मांग रहे छे की दे दीजेगा और यह काली वाली नो मांग रहे आड में दे दीजेगा 18 मांगने 16 में दे दीजेगा बच्चे के साथ में बच्चों के साथ एक बच्चा जो आपने दिखाया था उस ट्राइम पे अच्छा यह इसमें बच्चों होने वाला इसका एक महीने में हो जाएगा बच्चा कितने के दे रहे हैं एक मक्री अच्छा बारा हजार रुपे की एक बख्री है एक महीने में से बच्चा हो जाएगा वह काली वाली भी प्रेग्नेंट है उसका कितना है उसका ही बारा हजार रुपे कटने वाले बी हैं और पालने वाले कर नहीं है चमबर में जैसे बखरी आंडू बखरे को फिर खशी को इन्होंने सारे बखरें मिक्स करके रखे हुए हैं बखरी बख्रां आंडू ख़सी है पालने वाले बच्चे सारे मिख्स पर मेंगजी MAV बहुत ही बड़ी मंदी है बकरों के लिए और मॉर्णिंग के टाइम पर बहुत सारे बकरे आते हैं गाजीपूर में और डे होते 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 हो सारे खतम हो जाते हैं जो भी वैपारी होते हैं चोटे-चोटे वो सारे लेकी चले जाते हैं और मंदी में इतने जादा बकरे नही तो बिल्कुल सुभा सुभा जाना परेगा और हर रोज यह मंडी लगती है गाजीपूर बकरा मंडी में सो गईस देख सकते हैं यहां सारे मतलब मिक्स है यह काटने वाले भी हैं गैस इसमें और पाले वाले भी हैं देख सकते हैं सारे इन्होंने mix करके रखा है क्योंकि बारिश हुई थी तो बारिश की वज़े से पूरी मंडी में कीचर हो रही है तो इन्होंने सब को लेके एक साथ इसी चैंबर में mix करके रख दिया गाईस देख सकते हैं आप लोग और यहां बहुत सारे बकरे मिल जाते ह और दुमबा भी मिलता है हैं सबी चीज़ें मिल जाती हैं गाईस मैं कल जाओंगी गाजीपूर मंडी और मैं आप लोगों के लिए जो गुलाबी बकरा होता है उसकी मैं कोशिश करूँगी कि जादा से जादा वीडियो बना सकूं मैं गुलाबी बकरे की क्योंकि मुझे लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे गुलाबी बकरे की वीडियो बनाने के लिए और देख सकते हैं इस साइट में यह सारे बकरे नहीं तो यह पालने वाले हैं और नहीं यह मतलब किसी चीज़ के लिए जैसे हकीका करने के लिए या फिर ऐसा कुछ नहीं यह सारे बकरे काटने वाले हैं क्यूंकि इन में कुछ न कुछ problems है ये एक भी बगरे मनला ठीक condition में नहीं है तो थीक condition में नहीं की वजह से एस बगरों के वधन से rate भी कम है जैसे स्वास्थ बगरे जो है वो 500 किलो है और जो इसकी condition ठीक नहीं है तो 400 रुपइ किलो सारे 400 रुपइ किलो में मिल जाएगा यह वाला बक्रा क्यूंकि सबकार तब्यष्प नहीं लग रही थी बहुत ब्यमार-बिमार से लग रहे था वह सारे बक्रे क्ली क मिलती नहीं absorbs और वह स्टlessly कंडिशन में बकरे हैं तो ये सारे वजन से 500 रुपे किलो मिलेंगे ये 500 रुपे से बिलकुल भी कम नहीं करेंगे फिक्स रेट है ये 500 रुपीज केजी और देख सकते हैं बहुत सारे बकरें गाईस अगर मैं रेट पूछना शुरू करूं तो एक एक बकरे का रेट भी बता सारे थी और भक्री भी एक साथ इन्हों ने रखा इस साइड में भी है बकरे यहां सारे चेंबर बना बना के रखते हैं तो यह ऐसा नहीं है कि 박री बकरा मतलब सबको मिक्स करके रख दिया क्योंकि मंडी में बहुत जादा कीचर होने की वज़ा से क्योंकि बारिश ओर यह बहर विबान देती थे और बारिश होनीकी वज़य से इन्होंने अंदर हो लिया ए बक्री और सब को मिक्स कर घदिया इन्होंने तो देख सकते हैं आप लोग यह 500 रुपे केढिंजी नहीं बक्र में स्क्षत кी एक नहीं कि अगर आप लोग कभी भी फिफ्चर में बक्रा लेने के लिए जाते हैं गाजीपूर बक्रमंडी में तो बहुत समझ कर बक्रा लेकर आए क्योंकि वहां सारे बक्रे इस तरह के समझ में नहीं आता कौन सा बक्रा क्या दे देंगे मतलों आप समझी सकते हैं जो मैं कहना चाह हैं तो बहुत समझ कर लेकर आएगा बक्रा वहां से गाजीपूर बक्रमंडी में क्योंकि इतने सारे बक्रे देखने को मिलते हैं क्योंकि हम इतने सारे बक्रे देखते देखते कंफ्यूज हो जाते हमें कौन सा बक्रा दे देंगे तो यह समझ नहीं आता का इस देख सकते ह पारिश ज्यादा होने की वज़ा से कीचड बहुत हो रही है पूरी मंडी कीचड से लदी पड़ी है जिसकी वज़ा से इन्होंने सारे भेर और बक्रियां सब एक साथ इन्होंने बाहन करके रखा हुआ है और मैंने भेर के रेट सो आप लोगों को बताई दिया था कि कुछ जादा अलग रेट नहीं है जितने रेट में बक्रा मिलता है उसी रेट की अकॉर्डिंगी यह भेरे भी मिल जाती है तो कई देख सकते हैं यहां बिन्होंने सारे बक्रे बाहन रखा है सब इसी रेट में है साथ हजार आठ हजार वदन से 500 रुपे किलो यह सारे बक्रे भी बना फीवर वगरा है वो ठीक कंडिशन में नहीं है इस वजह से असों देख सकते हैं आप लोग मंडी की क्या हालत हो रही है और मैं कितनी मुश्किलों में जाकर वीडियो बना रही हूं क्यूंकि बिल्कुल ही पैर रखने की जगह नहीं सिर्फ इतनी कीचर बहुत मैं आप अचे में दे जए और अगर हम लिद्वाइं अंगर समत्व चाहते हैं गाइस में हम स्क sekarang है standards like करो सब्सक्रे सो सब्सक्राइब उसलिसले चेड़ेडि की बहुत चोटी चाहती कि यहां पर गाजीपूर बक्रामंडी में किस रेट पे बक्रा मिल जाता है और वजन से कितने रेट में मिलता है तो वजन में गाईस यही है पान सुरुपे किलो सारे चार सुरुपे किलो चार सुरुपे किलो इस तरह के रेट में वजन में मिल जाता है बक्रा यहां कुछ कम करके वारना सिंगल एक लेने के लिए जाते हैं तो उनको तो वही रेट में ज्यादा कम नहीं करते हैं और गाइस कल है Saturday और मैं बखरे की वीडियो बनाने के लिए और मैं कोशिश करूँगी बहुत ज़्यादा कोशिश करूँगी कि मैं वह गुलाबी-गुलाबी पिंक वाले बकरे की वीडियो शूट करके ले गरा हूँ क्योंकि Saturday में इन्होंने बताया था कि बहुत ज्यादा बक्रे आते तो मैं कोशिश शरूर करूंगे सुबह सुबह जाकर और मैं वह गुलाबी बक्रे की वीडियो बना कर लेकर रहा हूं गाइस और यही है यहां गाजीपूर बक्रमंडी में बहुत सारे बक्रे होंगे तो कभी भी आप लेने के लिए जाएं फ्यूचर म लेजेगा क्योंकि बहुत ही मुश्किलों के साथ मैं बहुत दूर जाके वीडियो बनाती हूं तो गैज मिलती हूं नेक्स वीडियो में जब तक के लिए अलाहाफेज